Hello friends, welcome to my YouTube channel. I am Varun. आज जो टॉपिक्स मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है factors affecting the resistance of a conductor and the resistivity. Last video में मैंने ओम्स लॉ और Resistance के बारे में डिस्कशन किया था। I hope आपने वो वीडियो देखा होगा। यदि नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। और यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जैसा कि मैंने बताया था कि Resistance एक प्रॉपर्टी होता है conductor का जो कि, अ, फ्लो ऑफ चार्ज को अपोज करता है। ये Resistance कुछ फैक्टर्स पर डिपेंडेंट होता है। And there are four factors on which resistance of a conductor depends. तो ये फोर फैक्टर्स क्या क्या है? फर्स्ट फैक्टर होता है length of the wire, that means length of the conductor. Second जो होता है area of the cross section. Third होता है nature of the material and fourth होता है इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। अब मैं बारी बारी से इसे एक्सप्लेन करूंगा। फर्स्ट जो फैक्टर है वो होता है लेंथ ऑफ द conductor. तो resistance length of the conductor के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। That means क्या हुआ कि आर प्रोपोर्शनल टू एल। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इसका मतलब यदि आप लेंथ को इंक्रीज करोगे तो जो Resistance है वो भी इंक्रीज करेगा, और यदि लेंथ को आप डिक्रीज करोगे तो Resistance भी डिक्रीज करेगा। तो यदि आपने लेंथ ऑफ द वायर को डबल कर दिया है तो Resistance भी डबल हो जाएगा। यदि आपने लेंथ ऑफ द वायर को हाफ कर दिया तो Resistance भी हाफ हो जाएगा। It means क्या हुआ कि यदि आप लॉन्ग वायर लेते हो तो उसका Resistance ज़्यादा होगा, और यदि शॉर्ट वायर लोगे तो उसका Resistance कम होगा। सेकंड जो फैक्टर है वो होता है, अ, area of cross section of the conductor. That means क्या हुआ कि जो Resistance होता है वो conductor के क्रॉस सेक्शनल एरिया पर भी डिपेंड करता है। किस तरीके से डिपेंडेंट होता है? तो ये इन्वर्सली होता है। That means R proportional to one upon A. इसका मतलब ये हुआ कि यदि आपने क्रॉस सेक्शनल एरिया को डबल कर दिया तो Resistance हाफ हो जाएगा, और यदि आपने क्रॉस सेक्शनल एरिया को हाफ कर दिया तो Resistance क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। तो यहाँ पर एक कंक्लूजन निकाल सकते हो आपकी, जो थिक वायर होता है उसका Resistance कम होगा और जो थिन वायर होगा उसका Resistance ज़्यादा होगा। तो फ्रेंड्स ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है, अ, इसे आप, अ, डायमीटर से भी कंपेयर कर सकते हो, क्योंकि ये जो वायर होता है ये सिलेंड्रिकल शेप में होता है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो Resistance होता है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है one upon D square. D square का मतलब क्या हो गया कि डायमीटर के स्क्वायर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इसका मतलब ये है कि यदि आपने किसी वायर के डायमीटर को डबल कर दिया तो उसका Resistance क्या हो जाएगा, वन अपॉन फोर्थ हो जाएगा। और यदि आपने डायमीटर को हाफ कर दिया तो Resistance क्या हो जाएगा, फोर टाइम्स हो जाएगा।
थर्ड जो फैक्टर होता है वो होता है नेचर ऑफ मटेरियल। तो Resistance जो होता है ये मटेरियल के नेचर पर भी डिपेंड करता है। जैसे हम कहते हैं कि सिल्वर जो होता है बेस्ट conductor होता है, तो सिल्वर बेस्ट conductor है, that means क्या होगा कि उसका Resistance जो होगा बहुत ही कम होगा। और यदि हम उसे कंपेयर करते हैं किसी एलॉय से, मान लेते हैं नाइक्रोम वायर लेते हैं, तो नाइक्रोम नाइक्रोम वायर का Resistance बहुत ज़्यादा होता है। तो ये दोनों जो रेसिस्टर्स हमारे पास है, कंडक्टर्स जो हैं, इनके Resistance में जो डिफरेंसेस आ रहा है ये किस लिए आ रहा है, क्योंकि दोनों जो कंडक्टर्स हैं वो जिस मटेरियल से बने हुए हैं उनका नेचर जो है वो अलग-अलग है। फोर्थ जो फैक्टर होता है वो होता है टेम्परेचर। तो फ्रेंड्स ये जो जितने भी प्योर मेटल्स के बने हुए कंडक्टर्स होते हैं ना, उनका जो Resistance होता है वो टेम्परेचर पर डायरेक्टली डिपेंडेंट होता है। It means क्या हुआ कि यदि आप टेम्परेचर को रेज करोगे तो Resistance भी इंक्रीज करेगा, और यदि आप टेम्परेचर को लोअर करोगे तो Resistance भी डिक्रीज करेगा। ये सिर्फ प्योर मेटल के केस में होता है। यदि हम किसी एलॉय को लेते हैं जैसे कि नाइक्रोम है, तो उस केस में Resistance में कोई फर्क नहीं पड़ता है टेम्परेचर को चेंज करने के बावजूद। So friends, we have two relationships. First is R proportional to L and second is R proportional to 1 upon A. यदि दोनों को मैं कंबाइन करता हूँ तो हो जाता है R proportional to L upon A. अब चूँकि यहाँ पर एक साइन है प्रोपोर्शनल का, उसे खत्म करना है तो हमें कांस्टेंट का इस्तेमाल करना होगा। So we use here a constant that is known as rho. So R is equal to rho into L upon A. और ये जो कांस्टेंट है रो, इसे ही हम कहते हैं resistivity या फिर specific resistance. So rho is equal to R into A upon L. यदि इसका एसआई यूनिट फाइंड आउट करते हैं तो वो आता है ओम मीटर। तो ये जो resistivity है ये क्या होता है, we can define it as it is a measure of the resisting power of a specified material to the flow of an electric current. ये जो resistivity होता है फ्रेंड्स, ये जो लेंथ ऑफ the wire होता है या फिर area of the cross section होता है उस पर वो डिपेंड नहीं करता। ये स्पेसिफिक मटेरियल के लिए हमेशा कांस्टेंट रहता है, बशर्ते कि टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट रहे। Resistivity डिफरेंट मटेरियल्स का डिफरेंट होता है। यदि हम कंपेयर करते हैं conductor और इंसुलेटर में, तो जो कंडक्टर्स होंगे उनकी resistivity कम होगी और जो इंसुलेटर्स होंगे उनकी resistivity ज़्यादा होगी। सो फ्रेंड्स, अब एक क्वेश्चन आता है कि what are the factors on which the resistivity of a substance depends. So there are two factors on which it depends. First क्या हमारा, it depends on the nature of a substance. That means क्या हुआ कि वो जो आपके पास conductor है वो किस मटेरियल का बना हुआ उस पर डिपेंड करेगा। यदि जैसे कि वो सिल्वर है तो उसका resistivity अलग हो जाएगा। यदि हम क्रोमियम लेते हैं या आयरन लेते हैं तो उसकी resistivity अलग हो जाएगी। और सेकंड जो फैक्टर होता है it depends on the temperature. That means क्या हुआ कि resistivity जो है वो टेम्परेचर पर भी डिपेंड करता है। फ्रेंड्स, मैं एक न्यूमेरिकल ले रहा हूँ, अ, जिसमें कि जो रिलेशनशिप हमने अभी डिराइव किया था, that is R is equal to rho into L upon A, उसका यूज़ किया जाएगा। So here it is. A copper wire has a diameter of 0.5 millimeters and resistivity of 1.6 into 10 to the power, uh, minus 8 ohm meter. So, uh, we have to find out question number A is what will be the length of this wire to make its resistance 10 ohm, and question number B is how much does the resistance change if the diameter is doubled. तो at first देखते हैं कि क्या क्या गिवन इस क्वेश्चन में। Uh, length of sorry diameter of wire is given, D is equal to 0.5 millimeters. It is given in millimeter, so we have to change it into meter, which will be 0.5 into 10 to the power minus 3 meter. It is the diameter. We have to find the area. Uh, so at first find out the value of radius. The radius will be 0.5 into 10 to the power minus 3 upon 2, 0.25 into 10 to the power minus 3 meter. It is the radius of the copper wire. So its cross-sectional area will be pi r square, which will be 22 upon 7 into 0.25 into 10 to the power minus 3 to the whole square. So it will become 22 upon 7 into 0.0625 into 10 to the power minus 6. So now calculate it. Mm, 22 multiply with 0.0625 divided by 7. So we get 0.196 into 10 to the power minus 6. It is meter square. Okay. Also in this question, uh, the value of resistivity is given to rho is equal to 1.6 into 10 to the power minus 8 ohm meter.
And in question number A, the resistance of the wire is also given, R is equal to 10 ohm. We have to find the value of L. L means length of the wire. So we use the relationship. So we know that R is equal to rho into L upon A. It means L is equal to R into A upon rho. Now we substitute all the values. Value of R is 10, value of A is 0.196 into 10 to the power minus 6, and value of rho is 1.6 into 10 to the power minus 8. So it will become 0.196 into 10 to the power plus 1 minus 6 will become minus 5, and minus 8 will become plus 8 here, and divided by 1.6. Now calculate it. It is 0.196 divided by 1.6. Value is one sorry 0.1225 into 10 to the power 3, which will become, uh, 122.5 meter. So the value of L, that means length of the wire, is 122.5 meter. Now we take question number B. Uh, question is, uh, how much does the resistance change if the diameter is doubled? तो इस क्वेश्चन में डायमीटर को डबल किया गया है, आपको बताना होगा कि Resistance में क्या फर्क आएगा। तो we know that R is proportional to 1 upon A, that means क्या होगा, Resistance जो होता है वो क्रॉस सेक्शनल एरिया का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, जो Resistance होगा ये इसके डायमीटर के स्क्वायर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो एरिया होता है इसका फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, और पाई भी कांस्टेंट है। यदि हम आर को, अ, कन्वर्ट करते हैं डी में तो डी अपॉन टू भी होता है, तो R square become D square by four, तो फोर भी कांस्टेंट है, इसलिए हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि R proportional to one upon D square. अब क्वेश्चन है कि डायमीटर को डबल करते हैं तो Resistance पर क्या फर्क पड़ेगा। तो, अ, if Diameter is doubled, the resistance will become, तो डबल का मतलब डी के वैल्यू, डी जो है वो हमारा क्या हो जाएगा टू, तो टू का स्क्वायर हमारा जो है फोर होता है, that means it will become one fourth. So यदि आप डायमीटर में चेंज करते हो तो उसके स्क्वायर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा Resistance. यदि आपने उसे डबल कर दिया तो Resistance जो है वन फोर्थ हो जाएगा।
Okay friends, that's all for today. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.